My dear friends welcome.
स्टार्ट करते हैं सबसे पहले यूनिफॉर्म।
इंडिया के अंदर Uniform Civil Code यानी समान नागरिक संहिता का जो मसला है वो फिर से एक बार गर्म हो गया सुर्खियों में। तो ऐसे में चलिए जानते हैं कि Uniform Civil Code आखिर है क्या और Uniform Civil Code का जो मांग है इंडिया के अंदर वो क्यों हो रहा है और इसका विरोध क्यों हो रहा है और आगे का रास्ता क्या हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समान नागरिक संहिता यानी Uniform Civil Code है क्या। तो Uniform Civil Code का मतलब ये है कि जो पर्सनल मैटर्स हैं जैसे विवाह, तलाक, बच्चा गोद लेना और संपत्ति के बंटवारे जैसे जो पर्सनल मैटर्स हैं उनमें सभी नागरिकों के लिए एक जैसा नियम होगा। ठीक है, अभी जो इंडिया के अंदर आप सिनेरियो देखेंगे तो हर धर्म के जो लोग हैं, हर समुदाय के जो लोग हैं, उनके लिए उनका अपना धर्म पर आधारित कानून है। ठीक है, जैसे अगर हिंदू, बौद्ध, जैन, सिख की बात करेंगे तो उनके लिए हिंदू मैरिज एक्ट है, है ना। उसी तरीक़ा से अगर मुस्लिम्स की बात करेंगे तो मुस्लिम का अपना पर्सनल लॉ है, है ना। और क्रिश्चियंस के लिए अपना उनका पर्सनल लॉ है। काफ़ी सारे जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं इंडिया के अंदर, उनका अपना रीति रिवाज से ये रिश्ते, ये जो ये जो मैटर्स हैं, पर्सनल मैटर्स, वो डील होते हैं। तो यानी आज के डेट में इंडिया में धर्म पर आधारित जो व्यक्तिगत कानून है, ऐसे में अगर Uniform Civil Code आता है तो जो धर्म पर आधारित मौजूदा पर्सनल कानून हैं वो तकनीकी रूप से ख़त्म हो जाएँगे। चलिए अब बात करते हैं आर्टिकल 44 की। देखिए, अगर हम Uniform Civil Code की बात करें और ऐसे में अगर आर्टिकल 44 की बात ना करें तो मामला थोड़ा अधूरा हो जाता है। तो सबसे पहले आपको जानना होगा कि dpsp क्या होता है। चलिए directive principles of state policy को जानते हैं। Directive principles of state policy यानी राज्य के नीति निर्देशक तत्व, ये जो होते हैं वो सरकार को एक तरह से गाइड करता है उनके पॉलिसी बनाने में और उसको इम्प्लीमेंट करने में। आर्टिकल 44 जो है वो एक आर्टिकल 44 जो है dpsp का ही पार्ट है, जो सरकार को भारत देश के पूरे क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता को लागू करने का प्रयास करने की बात कही गई है। यानी संविधान जो है वो सरकार को सभी कम्युनिटी के जो लोग हैं उनको उन मामलों पर एक साथ लाने का निर्देश दे रहा है जो वर्तमान में उनके संबंधित व्यक्तिगत कानूनों द्वारा शासित है, जैसा कि मैंने आपको बताया। हालाँकि यह एक डायरेक्टिव है और डायरेक्टिव का मतलब ये नहीं होता है कि सरकार के लिए ये अनिवार्य रूप से इसको लागू करना होता है। जैसे मिसाल के तौर पर अगर हम समझें तो आर्टिकल 47 भी directive principle of state policy का हिस्सा है, जिसमें पूरी इंडिया के अंदर नशीली पेय पदार्थ का सेवन पर रोक लगाने की बात कही गई है। हालाँकि आपको पता होगा कि देश के अधिकांश राज्यों में इसका खपत होता है और शराब बेची भी जाती है, लेकिन उसके साथ हमारे पास ऐसे भी एग्जाम्पल्स हैं जैसे गुजरात है, बिहार है, जहाँ पर टोटल प्रोहिबिशन है। तो आर्टिकल 47 से हम समझ सकते हैं कि जो dpsp होता है वो पूरी तरीक़ा से अनिवार्य नहीं होता है सरकार के ऊपर, और सरकार जब चाहे जैसे चाहे उसको लागू कर सकती है।
देखिए, इंडिया के अंदर Uniform Civil Code को लागू करने को लेकर एक असमंजस की स्थिति है, एक जो है कन्फ्यूजन टाइप का सिचुएशन है। देखिए, कुछ लोग जो है इसकी डिमांड भी कर रहे हैं और कुछ लोग इसका विरोध भी कर रहे हैं। तो ऐसे में समझते हैं कि आखिर जो डिमांड हो रहा है Uniform Civil Code का वो क्यों हो रहा है और इसको विरोध क्यों किया जाता है। देखिए, सबसे पहले इसका डिमांड क्यों हो रहा है ये समझते हैं। देखिए, जो लोग इसकी डिमांड कर रहे हैं उनका मानना है कि अगर पूरे देश में अपराध के लिए एक समान कानून है तो अन्य मामलों में पर्सनल मैटर्स में एक जैसा कानून क्यों नहीं होना चाहिए। अगर आप देखेंगे तो इंडिया के अंदर अपराध को लेके जो है इंडियन पीनल कोड एक ही कानून है जो हर मजहब के लोग, चाहे वो अपराधी किसी भी मजहब से जुड़ा हुआ हो, उसको उसके ऊपर जो है इंडियन पीनल कोड ही लगेगा। ठीक है, तो ये जो है क्रिमिनल मैटर्स के लिए इंडियन पीनल कोड है जो सभी पर एक जैसा लागू होता है। तो डिमांड यही है कि Uniform Civil Code लाकर क्यों ना पर्सनल मैटर्स पर भी हम एक जैसा कानून ले आएँ। ठीक है, इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो जो इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो Uniform Civil Code को लागू करने को लेकर जो डिमांड है उसके लिए जो दलील दी जाती है वो ये दिया जाता है कि अगर जो मुस्लिम देश हैं उनमें पर्सनल लॉ में सुधार किए जा चुके हैं और वहाँ पर Uniform Civil Code लागू किया जा सकता है तो इंडिया में क्यों नहीं किया जा सकता। एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको दिखाऊं, पाकिस्तान पाकिस्तान में 1961 में ही Uniform Civil Code लागू कर दिया गया था, तो ऐसे में भारत में क्यों नहीं लागू किया जा सकता है। उसके अलावा जो अगर आप देखेंगे तो इंडिया के अंदर ऐसा नहीं है कि Uniform Civil Code बिल्कुल कहीं भी लागू नहीं है। अगर आप गोवा के अंदर जाएंगे तो गोवा में Uniform Civil Code काफ़ी पहले से लागू हो चुका है, तो ऐसे में पूरे इंडिया के अंदर हम Uniform Civil Code क्यों नहीं ला सकते हैं। उसके अलावा अगर आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट आया था शाह बानो केस में, तो उसमें सुप्रीम कोर्ट ने शाह बानो केस में गवर्नमेंट को Uniform Civil Code को फ्रेम करके इंडिया की अखंडता, इंटीग्रिटी को और मजबूत करने की बात कही थी। तो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट भी जो है Uniform Civil Code के तरफ जाता है। तो अगर आप शाह बानो केस से ही एक और क्लू लेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो इंडिया के अंदर धर्म पर आधारित जो जो कानून हैं, जो पर्सनल मैटर्स को डील करते हैं, जैसे मैरिज है, डाइवोर्स है या इनहेरिटेंस प्रॉपर्टी का लेके जो कानून है, तो उसमें महिलाओं के खिलाफ जो है वो भेदभाव है। और वो सिर्फ मुस्लिम पर्सनल लॉ में नहीं है, वो हिंदू मैरिज एक्ट में भी है, चाहे वो इनहेरिटेंस का मसला हो। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट का भी जजमेंट आया हिंदू मैरिज एक्ट को लेके, एडॉप्शन को लेके, इनहेरिटेंस को लेके। ऐसे में शाह बानो केस में जो है ना वो मुस्लिम के अंदर जो डाइवोर्स के लेकर जो महिलाओं के लिए जो एक डिस्क्रिमिनेटरी लॉ है उसको कहीं ना कहीं एक्सपोज किया। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ मुस्लिम में और हिंदू में, बाकी जितने भी पर्सनल लॉज हैं उनमें कहीं ना कहीं महिलाओं के खिलाफ जो है भेदभाव है। तो ऐसे में रिलीजन बेस्ड पर्सनल लॉ की आड़ में भेदभाव क्यों?
तो ऐसे में अगर Uniform Civil Code आता है तो कहीं ना कहीं ये जो डिस्क्रिमिनेटरी प्रैक्टिस है महिलाओं के खिलाफ वो कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाएगा। लेकिन देखिए, Uniform Civil Code को लागू करना इतना भी आसान नहीं है, इसका कहीं ना कहीं विरोध भी इंडिया के अंदर हो रहा है। तो सबसे पहला विरोध का वजह यह है कि कुछ लोगों का जो मानना है वो ये है कि अगर इंडिया के अंदर Uniform Civil Code आता है तो इससे जो है ना इंडिया के अंदर एक पोलराइजेशन हो जाएगा, जो रिलीजन बेस्ड पोलराइजेशन होगा, ध्रुवीकरण हो जाएगा, जो कहीं ना कहीं देश का जो इंटीग्रिटी है और जो यूनिटी है उस पर कहीं ना कहीं खतरा हो सकता है। दूसरी अगर विरोध की बात करें तो इसमें यह भी कहा गया है कि जो रिलीजियस डाइवर्सिटी है इंडिया का, जो एक एक जो कल्चरल डाइवर्सिटी है, रिलीजियस जो डाइवर्सिटी है, वो कहीं ना कहीं Uniform Civil Code से कहीं ना कहीं ख़त्म हो सकता है इंडिया के अंदर। तो वो भी एक दलील है जिसके कारण इसका विरोध होता है। देखिए, उसके अलावा अगर आप बात करें तो आर्टिकल 25 भी इसके जो है रास्ते में आ सकता है, क्योंकि आर्टिकल 25 में राइट टू प्रैक्टिस रिलीजन कहा गया है, मतलब धर्म का जो भी अपना रिचुअल है, जो भी अपना वो है, उसको एक इंडिविजुअल जो है, एक व्यक्तिगत आदमी जो है वो उसको प्रैक्टिस कर सकता है। तो ऐसे में अगर आप Uniform Civil Code लाते हैं तो कहीं ना कहीं जो अपना जो पर्सनल मैटर्स है रिलीजन का, उसके अंदर इंटरफेरेंस होगा, तो आर्टिकल 25 का भी उल्लंघन किया जा सकता है, मतलब हो सकता है Uniform Civil Code को लागू करने से। अब चलिए समझते हैं कि इन पर जो है बुद्धिजीवियों का क्या कहना है। तो सबसे पहले बात करेंगे बी आर अंबेडकर साहब की। बी आर अंबेडकर साहब ने Uniform Civil Code को डिजायरेबल माना था, वांछित माना था, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा था कि अभी वो क्षण नहीं है जब इंडिया के अंदर Uniform Civil Code लागू कर देना चाहिए, बल्कि यह वॉल्यूंटरी होना चाहिए, यानी जब जो समाज है वो तैयार हो जाए और सरकार जब है उसको समझ जाए, तैयार होने का जो बात है, इसका मतलब यह है कि रजामंदी से Uniform Civil Code लागू किया जाए। उसके अलावा देखेंगे तो लॉ कमीशन ऑफ इंडिया का जो रिपोर्ट है उसमें कहा गया है कि इंडिया के अंदर Uniform Civil Code ना तो अभी आवश्यक है, ना ही वांछित है और ना ही व्यवहारिक है। यानी Uniform Civil Code को लेके जो लॉ कमीशन, सरकार का जो कमीशन बना था, उसने भी इसको सपोर्ट नहीं किया और उनका ये मानना था कि देखिए जो यूनिफाइड नेशन है इसका ये मतलब नहीं है कि पूरा देश के अंदर यूनिफॉर्मिटी भी होना चाहिए। तो यूनिटी और यूनिफॉर्मिटी में लॉ कमीशन ने एक वो कहा था और कहा था कि अगर हम कोडिफिकेशन करें पर्सनल लॉज का तो वो एक ज़्यादा बेहतर ज़्यादा बेहतर ऑप्शन होगा हमारे पास, ताकि जो डिस्क्रिमिनेटरी प्रैक्टिस हैं धर्म के अंदर ही जो महिलाओं के खिलाफ जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है उसको हम कहीं ना कहीं ख़त्म कर सकते हैं। तो अभी देखिए जो मसला है इसको कैसे सुलझाया जा सकता है, अगर इस पर बात करें तो सबसे पहले गवर्नमेंट को जो है अपना सबसे पहला एक ड्राफ्ट यानी मसौदा जो है उसको रखे और संसद में इस पर डिबेट होना चाहिए और देश भर में जो है ना इस पर सुझाव मांगे जाना चाहिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो भी जो जो रिलीजियस धर्म गुरु हैं, चाहे वो हिंदू के हों, मुस्लिम के हों, चाहे कोई भी धर्म का हो, उनको विश्वास में लेना और पूरे जो जो लोग हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट माइनॉरिटी कम्युनिटी से लोग आते हैं, उनको विश्वास में लेना बहुत ज़रूरी है, तभी जाकर Uniform Civil Code का एक्सेप्टेबिलिटी इंडिया के अंदर बढ़ेगा और ये सही से लागू हो पाएगा। तो my dear friends, आपका Uniform Civil Code को लेके क्या राय है, क्या मशवरा है, तो इसको आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और आपको ये वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। Thank you.